में ये भी शेयर किया है कि प्रोड़क का जो भी हम प्रोड़क अपने फेस पर अपलाय करते हैं उसका वर्क क्या-क्या होता है वो किस तरीके से हमारे फेस को हेल्प करता है तो कईसे अपसब hope you all doing well तो जाद की वीडियो में आपके लिएक कर आई हूं मेकप के स्टेप्स की हमें चाहिए विजिए को लीडियोके लिए क्या अपलाए करने चाहिए इस प्रोड़क के बाद में क्या अपलाए करने चाहिए काफी कंस्यूजन होता है कि हमें इस प्रोड़क के बाद में क्या अपलाए करने चाहिए तो मैं इस लिए मैं इसके लिए एक सेपरेट वीडियो आपके साथ शेयर करूं कि मेकप के सारे स् तो हुपसो आपको मेरी वीडियो पसंद आये guys तो आपका दोधर राइम ना लेते हुए चलिए वीडियो को start करते हैं और हाँ guys वीडियो को start करने से पहले अगर आप चैनल पर first time आया है तो आपको क्या करना है guys आपको पता ही होगा आपको करना है subscribe अब जब आपको सिखाना चाहती हो या जो भी आप मसे सीखना चाहते हैं वो इसली आपको समझ में आ जाए तो मैंने काफी हद तक कोशिश की है कि मैं इस सारे स्टेप सपको अच्छे से समझा सकूं और काफी मैंने डीपली समझाया भी है इस वीडियो में कि जो भी जो मैंने किस तरीके से अपलाए करना चाहिए तो शुल् Lindy को आपके लिए तो अपके लि? वीडियो बीटो को स्टार्ट करते हैं आर ऐ रिई अच्छेके के हमें से अіль ready करना होता है कैसे तम हमें कर लिए करना होत है। क्लिensus एम सी टोनर मॉस्टेराइजिंग चलिन करोbasно करक्वे को लिए लिए अब पनी सिसंग और अपने साइब आपके ज़ते हैं यहां पर आप चाहे पास बूरी को टोन कर क्लिया है । घंग को क्लें है यहां तो अगर हो गुलाब जल हुप कर रहे हुए तो अगर आपके बास आपके बास पुलाब जल है तो अपलाब चाहरा जती है तो मैं इसे अप्लाइ कर लूगी तो इस टोनर हमने अप्लाइ कर लिया है वह बहुत इजली अब्जॉर्ब हो गया है हमारी स्किन पर नेक्स इसके बाद हमें अप्लाइ कर रहे हैं जो है मॉश्योरिजर जो है वो काफी आप के आते अगर आपके स्कीन ड्राय हो तो आपकी सिकन टाइप जो भी है अपने सिकन टाइप के कोई भी अच्छा मॉश्यृाइजर यूज कर सकते हैं तो या गई थी आपर मॉश्यराजर मैं अच्छे से अप्लाए कर लिया है और वह काफी दिखी काफी काफी हाइड्रेट लग रही है मिली स्किन तो दिखिए गईस कुछी सरी किसे आपको मॉश्यराजर अप्लाए कर लेना है अब नेक्स में आपर लिपाम अप्लाए कर मॉश्यराजर बिए अप्लाए कर लिए है मैं अब लेक्स मैं आपर मिरी detected जो है वह भी ड्राए है तो इस दिया मैं हापर थी अपर Upper तो इस वज़े से सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है कि अपने फेस को मेकप के लिए रेडी करना यानि कि अपने फेस को हाइड़ेट करना तो यहाँ पर मैं सिर्म अप्लाइ कर लूगी अगर आपकी स्किन टाइप ओईली है तो आप सिर्म को स्किप कर सकते है अपर भी फेसल अपर इसे अपलाइड नहीं करियेगा और हाँ गैस अगर आपकी skin dry है तो आप हमेशा oil based primer oil based serum यूज कर सकते हैं पर अगर आपकी skin oily है तो आप वहाँ पर gel based primer यूज कर सकते हैं because guys जो gel based primer होता है वो oil control करता है तो इस वज़े से आप यापर gel based primer यूज कर सकते हैं तो मैं इस अच्छे से अपने फेस पर शर्म अप्लाय कर लिया है अब next step है primer तो primer जो मैं यहाँ पर यूज कर रही हूँ beauty का primer यूज कर रही हूँ तो आपके skin tone के according जो भी अच्छा primer हो आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं but guys primer को बिभी भी इस किप मत करियेगा because primer को क्या काम होता है because our tea zone area होता है अपर open pores की problem जाधा होती है यभी हम अपना कोई भी foundation अप्लाय करते हैं या फिर कोई BB cream या CC cream अप्लाय करते हैं तो यहां से जो हमारे open pores पर भर जाती है अंदर की तरफ तो इसलिए हमारे में हमें सब से इंपॉर्ट है आपने पोर्स को close करना पोर्स को जाएंगे तो हमारा foundation जोगा वो बिल्कुल भी केकी या फिर बिल्कुल भी पैची नहीं लेगा तो गाइस देखिए यहां पर हमने CTM complete कर लिया है हमने serum भी अप्लाय कर लिया है प्राइमर भी अप्लाय कर लिया है अब नेक्स हम यहाँ पर अपने फेस पर foundation अप्लाय कर सकते है विकाज हमरा फेस रेडी हो चुका है foundation के लिए अब हम अपने फेस पर जो भी foundation अप्लाय करेंगे विल्कुल भी केकी या फिर पैची नहीं लगेगा तो इसलिए मैं पर foundation अप्लाय करूँगी यहाँ पर मैं यूज़ कर रही है तो इस ब्यूटी का foundation और इसे मैं ब्लेंड कर लूँगी कुछ इस तरीके के ब्यूटी ब्लेंडर से तो देखिए गाइस कितने अच्छे से spread हो रहा है यह अपने फेस पर सो गाइस देखिए मैंने यहाँ पर डायरेक्ट अपने फेस पर foundation अप्लाय कर लिया है बट यहाँ पर देखिए मैं आपको डिफ्रेंस पताना चाहूंगी कि अगर हम आने अपने हाफ फेस पर foundation अप्लाय किया है बिकॉब मैंने direct foundation अप्लाय किया है बट हां अगर आपके डाक सिकल्स है pigmentation है तो आपको यह पर औरंज करेक्टर यूज करना है कि अगर आप और इस और यूज करोगे तो वह जो भी इतने साथ लार्ता तो नहीं है तो कोई भी करेंडि़ यूज्ग तो देखिए गज़्ट मेने क्वाइशन अप्लाय कर लिया है इन बहुत जादा फाउन्डिशन आपिले नहीं किया है मैं इसलिए नहीं के लिए अगर आपको high coverage चाहिए तो आप high coverage foundation use कर सकते हैं या फिर guys दिखे एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि आपको भी foundation use कर रहे हो उसे बहुत जादा quantity में अपलाए नहीं करना है because वो केकी लुग देगा तो इसलिए आप जो भी foundation अपलाए कर रहे हैं अब नेक्स में आपर concealer apply कर रहे हूं तो गाइस concealer में यापर यूज़ कर रहे हैं Swiss beauty का concealer यूज़ कर रहे हूं जिसमें मेरा एक shade है वो है मेरी skin tone से one shade light और जो दूसरा shade मेरी skin tone से one shade dark है तो में आपर डाक वाला shade यूज़ करूंगी आप अगर एक अच्छा concealer सर्च कर रहे हैं कि कोई भी ऐसा अच्छा concealer आप सर्च कर रहे हैं जो बहुत ज़ादा कॉसली हो तो आप कॉसली पर मत जाना आप Swiss beauty का concealer ट्राइ कर सकते गाइस तर्फ्रस मी यह बहुत अच्छा concealer बहुत ही affordable है अब नेक्स नहां पर हमें क्या करना होता है गाइस जो में पर फेस पर बेस मेकप किया है लाई concealer apply किया है foundation apply किया है इसे lock करना जिससे कि जो मरा face पे कोई भी crease line या फिर कोई भी patchiness ना हो और जो मरा foundation है वो अपनी जगह पर lock हो जाए तो आप यहां पर कोई भी compact का use कर सकते है पर loose powder का use कर सकते है फिर banana powder का भी आप यहां पर use कर सकते है आपके skin type के gel brow filling तो आपको जो भी आपके coating अच्छा लगे कोई भी brown pencil भी आप भी उज़कर सकते है या फिर gel liner भी उज़कर सकते है कुछ भी उज़कर सकते हैं ज़कर सकते हैं सो याग गईस में ब्राव लाउस कोश्य से फिल कर लिया है अब नेक्स step है यहां पर लाइन अपलाय कर रही ह तो यहां पर आपने चीक को ब्लश कर लूगी और हाँ गैस लाइनर अप्लाइक करना नहीं आता है अगर आप बिगियर है तो मैंने इसके उपर एक सेपरेट वीडियो शेयर के लिए किया हुआ है आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं अब अपने फेस को कॉंटूर करूंगी कॉंटूर कैसे करना है गाइस एक ब्राउन शेड लेना है डाग ब्राउन शेड अगर आपके पास कॉंटूर स्किक नहीं है तो आप वहाँ पर अपनी आईशेडव पैलेट से को अब मचल अफमन मेel स्किंग और अपनी नोच को भी इसागा करना है जा अपनी नोज को भी हाइलाइट कर लोगी औल थोट यूजा पने फोर एक पर अपल अपलयकर लोगी and makeup का last step lipstick तो यहापर मैं lipstick apply कर दूंगी so guys मैं lipstick apply कर लिये हैं और मैंने getting भी wear कर लिये हैं तो यह है मेरा final look so guys यह थी मेरी आज की video और hope so guys मेरी यह video आपके लिए helpful रही हो so guys अगर यह video आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी प्लीज चैनल को subscribe करना बिल्कुल भूले वीडियो को लाइक इश्टी जरूर कर देज़ेगा जिसे कि मैं ऐसी वीडियो आपके लिए लाती रहूं तो मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ न्यू टिप्स के साथ जबते के लिए बाबाई टेक कियो